Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
नमस्कार दोस्तों, आपकी खबर the Kapil Sharma show से। The Kapil Sharma show के chandu chaiwala की पत्नी है बला की खूबसूरत। खूबसूरती में आसपास भी नहीं टिकती हैं एक्ट्रेस। sony tv में प्रसारित होने वाला the Kapil Sharma show लोगों को बहुत अच्छा लगता है। शनिवार और रविवार का मतलब ही लोगों के दिमाग से sony और kapil sharma का शो होता है। दर्शक इस शो का हफ्ते भर इंतजार करते हैं। इस शो के हर कलाकार को लोग जानते हैं। उनमें से ही एक कलाकार का नाम चंदन प्रभाकर है। उनकी पत्नी है काफी खूबसूरत। अपने अलग अंदाज से वो सबको हंसाते हैं, लेकिन आपको पता नहीं होगा कि उनकी फैन फॉलोइंग बहुत ही अधिक है। वह किसी Bollywood अभिनेता से कम नहीं है। The Kapil Sharma show में भले ही चंद्र प्रभाकर गर्लफ्रेंड बनाने के लिए पागल रहते हैं, लेकिन रियल लाइफ में वो शादीशुदा हैं। उनकी पत्नी बेतहाशा खूबसूरत है। वो एक बच्चे के पिता भी हैं, या फिर ऐसा भी बोला जा सकता है कि चंदन प्रभाकर की फैमिली बन चुकी है। ऐसा कहा जाता है कि चंदन की पत्नी बहुत खूबसूरत है, उनके आगे Bollywood की हीरोइंस भी फीकी लगती हैं। आइए इनकी पत्नी के विषय में जानते हैं। साल 2015 में उनकी शादी हुई। उनकी पत्नी का नाम नंदिनी खन्ना है। वह लाइमलाइट से बहुत दूर रहती हैं और पब्लिक प्लेस में कम दिखाई पड़ती है। इनको kapil sharma के वेडिंग रिसेप्शन में देखा गया था। चंदू की बेटी एडविका है। फिलहाल चंदू आए दिन अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर अपनी पत्नी के साथ फोटो शेयर किया करते हैं। उनकी जोड़ी बहुत अच्छी लगती है। चंदू की पत्नी नंदिनी बिना मेकअप के ही बहुत खूबसूरत दिखाई देती है। उनकी खूबसूरती के चर्चे हैं। उनके सामने बड़ी बड़ी अभिनेत्रियां भी पानी भरती हैं, क्योंकि उनके चेहरे में एक अलग ही चमक दिखाई देती है। लोगों का कहना है कि नंदिनी आज लाइमलाइट में होती तो शायद Bollywood में उनकी अच्छी पकड़ होती। आए दिन सोशल मीडिया पर चंदू अपनी पत्नी के साथ फोटो शेयर करते हैं। उनके चाहने वालों की भी कोई कमी नहीं है और सभी लोग उनकी फोटो पे कमेंट भी करते हैं। चंदू के फैंस भी यही चाहते हैं कि उनकी पत्नी Bollywood में काम करे। तो इस बारे में आप अपने कमेंट्स जरूर शेयर करें। इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें। धन्यवाद।